हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, एक बार फिर से चलेंगे हम हमारे W3Schools पे और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL functions, MySQL string functions हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, MySQL numeric functions भी हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और अभी हम कर रहे हैं MySQL date functions. और इसी लाइन में कवर करते करते पहुंच चुके हैं हम लोग सब डेट फंक्शन तक। इस वीडियो में हमें देखना है SUBTIME Function क्या होता है। MySQL SUBTIME Function देखते हैं इसको अच्छे से डिटेल में। डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले। Sub time function subtracts time from a time या फिर date time expression and then returns a new time और डेट टाइम। हमें क्या करना है, एक फ्रेम, एक बेसिकली टाइम सब्ट्रैक्ट करना है किसी टाइम के अंदर से या फिर डेट टाइम एक्सप्रेशन के अंदर से। टाइम दिया गया होगा उसमें से टाइम सब्ट्रैक्ट कर दो। जाहिर सी बात है टाइम की बात हो रही है तो टाइम तो मेन ही होने वाला है, ठीक है। और डेट के साथ अगर टाइम दे दिया गया है तो उस डेट का टाइम सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। और बाद में हमें अगर टाइम से सब्ट्रैक्ट करेंगे, मेन टाइम ही है, तो हमें क्या मिलने वाला है, टाइम मिलेगा। अगर ओरिजिनल क्या है, डेट टाइम एक्सप्रेशन है, तो लास्ट में भी हमें क्या मिलेगा, डेट टाइम एक्सप्रेशन मिलेगा सब्ट्रैक्ट होने के बाद। सिंटेक्स देखते हैं। Sub time parenthesis start date time, ये पूरा का पूरा मतलब पूरा date along with time component हमें क्या करना है, पैरामीटर ये ऐड कर सकते हैं, अकेला डेट भी, अकेला टाइम भी ऐड कर सकते हैं, अकेली डेट नहीं कर सकते। करेंगे तो या तो फॉल्टी वैल्यू आएगा या जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि हमें पता नहीं है ना क्यों। बेसिकली ये टाइम SUBTIME Function किसके ऊपर लग रहा है, टाइम या फिर डेट टाइम एक्सप्रेशन के ऊपर, ठीक है। जो हमारा सेकंड पैरामीटर है वो टाइम अंडरस्कोर इंटरवल है और पैरेंथेसिस कर देंगे क्लोज। ये क्या हो गया, सिंटेक्स हो गया SUBTIME Function का। पैरामीटर्स वैल्यूज देखो, सबसे पहले डेट टाइम, पूरा डेट लिखना है टाइम के साथ या फिर अकेला टाइम जिसको हमें मॉडिफाई करवाना है। दूसरा पैरामीटर है टाइम अंडरस्कोर इंटरवल, जो भी सब्ट्रैक्ट करवाना है जितना भी, वो एक क्या, वो भी क्या हो सकता है, टाइम हो सकता है या फिर डेट टाइम हो सकता है, ठीक है। और ये वैल्यू क्या पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है, दोनों तरीके से वैल्यू हो सकती है। एग्जाम्पल देखेंगे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। किसी टाइम में से और या फिर डेट टाइम में से हमें टाइम ही सब्ट्रैक्ट करवाना है, यही क्या है SUBTIME. अब ये कह रहा है सब्ट्रैक्ट कर दीजिए पाँच सेकंड और एक माइक्रो सेकंड, आप क्या कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए हमारे डेट टाइम। ये पूरा दे दिया, ये देखो डेट भी है अलोंग विद टाइम कंपोनेंट, और यहाँ से पाँच सेकंड और एक माइक्रो सेकंड हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। देखते हैं इसको अच्छे से रन करके, क्या इन्होंने सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये देखो हमारे 21 सेकंड थी और ये हमारी 5 सेकंड है, तो इसमें से क्या कर दिया, 16 आ गया, ठीक है। और यहाँ पे 4 है माइक्रो सेकंड और यहाँ पे 1 है, तो ये क्या आ गया, 3 माइक्रो सेकंड। तो डायरेक्टली ये क्या कर रहा है, इस टाइम डेट टाइम एक्सप्रेशन से ये हमारा जो टाइम है इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट कोई एग्जांपल देखते हैं जो इन्होंने दिया हुआ है कि सब्ट्रैक्ट कर दीजिए 3 घंटे 2 मिनट 5 सेकंड और 1 माइक्रो सेकंड जो हमारा डेट टाइम एक्सप्रेशन है। रन करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आता है। तो 3 घंटे 2 मिनट 5 सेकंड 1 माइक्रो सेकंड सब्ट्रैक्ट कर दिया है, क्या आंसर मैच कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। 10 में से 3 गए, कितना बचा 7, 22 में से 2 गए, कितना बचा 24, सॉरी 24 में से 2 गए तो ये कितना बच गया, 22 बच गया, ठीक है। ऐसे ही क्या है पूरा का पूरा हम क्या सब्ट्रैक्ट कर पा रहे हैं, वो 16 बच गया है और वो 3 बच गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या दे रखा है इन्होंने, सब्ट्रैक्ट कर दिए 5 सेकंड, डायरेक्टली लिखो 5 सेकंड लास्ट में, पूरा लिखने की भी जरूरत नहीं है। इसमें से क्या हो जाएगा, 5 सेकंड हम क्या कर पाएंगे। अभी यहाँ पे पता है ये क्या कैसे फॉलो कर रहा है, अगर देखो ये हो गया हमारा 5 सेकंड, ये डबल डिजिट सेकंड वाला, उसके बाद अगर एक और लिख दिया तो ये मिनट आ जाएगी इसके बाद, ठीक है। तो ये बोलेगा कि इस, इस वाले डेट में से 1 मिनट 5 सेकंड सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ठीक है। और अगर मैंने एक और लगा दिया यहाँ पे तो क्या आ जाएगा कि 11 मिनट 5 सेकंड सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ठीक है। ये क्या है, ये, ये सेकंड हो गया, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा ये सेकंड हो गया, ये मिनट हो गया। और अगर आर की बात करें तो एक और फिर से लिख दो कि 10 घंटे 11 मिनट और 5 सेकंड घटा दीजिए। इस तरीके से भी लिख सकते हैं या फिर हम कॉलन लगा के भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है जिस तरीके से आप लिखना चाहते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे भी डायरेक्टली भी काम कर सकता है और उस तरीके से। तो देखो 10 घंटे 24 मिनट और 21 सेकंड में से हमें 10 घंटे 11 मिनट 5 सेकंड सब्ट्रैक्ट करने हैं, तो 13 मिनट बच गया हमारा, ठीक है। तो इसी तरीके से काम कर रहा है। और ये डायरेक्टली मैंने 5 सेकंड आपको दिखा देता हूँ। डायरेक्टली आप क्या कर सकते हैं, देखो 5 सेकंड घटा दिया है। और एग्जाम्पल दे रखा है 3 मिनट, 3 मिनट बोला है डायरेक्टली, तो हम क्या बना दिया, सेकंड वाला दोनों 0 बना दिया, और उसके बाद हमारा क्या आता है, मिनट आता है, तो इसलिए क्या लिखा है, 300 लिखा है, ठीक है। ये दिखने में 300 लग रहा है, लेकिन ये दोनों लास्ट के क्या है, सेकंड के लिए, ये हमारा मिनट के लिए, तो 3 मिनट घटा देंगे तो 10:21 बच जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट में देखो ये माइनस भी हो सकता है, वही 3 घंटे 2 मिनट 5 सेकंड क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो ये सब्ट्रैक्ट कर दो इसमें से, तो कितना आ जाएगा 7। ये देखो माइनस है तो इसमें से माइनस वाला पैटर्न ले लिया इसने इन्होंने, और ये पूरा तेरह, तेरह घंटे के आसपास, क्योंकि उस साइड चला गया है तो इसलिए क्या आ गया, माइनस के हो गए हैं ये, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी जो हमारा क्या है, सब, सब टाइम सब्ट्रैक्ट कर रहा है, करते करते ये माइनस का ऑलरेडी आ गया, तो पूरा का पूरा माइनस माइनस क्या कर देगा, प्लस कर देगा, इसलिए हमारे हमको क्या मिल रहा है, 13 मिल रहा है, ठीक है।
तो यही क्या था बेसिकली हमारा SUBTIME Function था, जो कि हम आपको आपको पता क्या करना है, ये वाला ए अज्यूम करा करो, ये बी अज्यूम करा करो, तो ये सब है ऑलरेडी सब्ट्रैक्ट करना है, तो ए माइनस बी, तो ये माइनस माइनस करके क्या हो रहा है हमारा प्लस हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से। तो इसी तरीके से बहुत सारे सब डेट भी मैंने आपको बताया था, डेट अंडरस्कोर सब भी बताया था मैंने आपको, ठीक है, कहाँ पे हमारा डेट अंडरस्कोर सब, इस तरीके से वो क्या करते हैं लोग यहाँ पे नेगेटिव या पॉजिटिव में कंफ्यूजन हो जाता है उनको। तो यही क्या है हमारा फंक्शन कंप्लीट हो गया SUBTIME Function. नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे सिस डेट फंक्शन क्या है। आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जितना पॉसिबल है मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कर दीजिए। Thank you, जय हिंद, जय भारत।